अगर आप अपने मोबाइल को दिन भर में चार से पाँच बार चार्ज करते हो, दिन भर अपने फ़ोन को चार्जिंग में ही लगाए रखते हो, तो अगर आप इस वीडियो को देख लेते हो तो आप अपने फ़ोन को बार-बार चार्ज करने से छुटकारा पा सकते हो। एक चीज़ आप जान लीजिए, जिस दिन आप अगर जान लिए कि मेरा मोबाइल का बैटरी क्यों खर्च होता है और किस चीज़ को इस्तेमाल करने से खर्च होता है, कहाँ कहाँ बैटरी हमारा ज़्यादा कंज्यूम होता है, अगर आप ये चीज़ को जान लिए, इस चीज़ को सीख लिए, तो आज के बाद से आपको इस तरीके का वीडियो, जो अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस तरीके का वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस चीज़ के लिए मैं आपसे शर्त लगा सकता हूँ। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा और एंड में आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बताऊंगा जिससे कि आपके मोबाइल की बैटरी की बैकअप बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। आप में से जो भी इस वीडियो को लास्ट तक देखेगा उसे एक बोनस ट्रिक पता चलेगी और वो बोनस टिप्स आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर चुके होंगे, क्योंकि आपके लिए ही तो ये वीडियो है और जब आप इस वीडियो को एक लाइक नहीं करेंगे तो हमें सपोर्ट कहाँ से मिलेगा। जब आप ऐसे सपोर्ट दिखाएंगे तो हम आपके लिए ऐसी और वीडियो लाएंगे। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहली जो आप सभी के लिए टिप है वो है, आप अपने मोबाइल फ़ोन को थोड़ा छेड़छाड़ करो यार, थोड़ा उसके बारे में और जानकारियाँ निकालो। आपके फ़ोन के अंदर एक डार्क मोड होगा, नहीं है कोई बात नहीं। आपके फ़ोन के अंदर एक नाइट मोड होगा, वो भी नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन आपके फ़ोन के अंदर एक इन्वर्ट कलर मोड ज़रूर होगा और ये सभी के फ़ोन में होता है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं डार्क मोड। अगर आप अपने फ़ोन के अंदर डार्क मोड यूज करते हैं तो जितने भी जितने भी आपका बैटरी कंज्यूम करने का पावर होता है, जो वाइट मोड में आप यूज करते हो, लाइट मोड में अपने फ़ोन को यूज करते हो, उसमें आपकी बैटरी ज़्यादा कंज्यूम होती है, ज़्यादा खर्च होती है। अगर आप इस चीज़ को समझ जाएंगे कि डार्क मोड में आपकी बैटरी की बैकअप बढ़ जाती है, तो आप अगले ही दिन से, आज से ही अपने फ़ोन को डार्क मोड में इस्तेमाल करोगे। अब बात आती है कि आप अपने फ़ोन के अंदर डार्क मोड कैसे ऑन करें। तो उसके लिए आप अपने फ़ोन के सेटिंग में चले जाइएगा। सेटिंग में जाने के बाद डिस्प्ले के सेक्शन में जाइएगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डार्क मोड। ऊपर आपको नोटिफिकेशन पैनल में भी डार्क मोड का एक आइकन दिखने को मिलेगा। इसे क्लिक करके आप यहीं से भी ऑन कर सकते हैं।
अब अगर आपके फ़ोन के अंदर डार्क मोड फीचर नहीं है तो आपको एक नाइट मोड का भी फीचर मिलेगा। उसे भी अगर आप यूज करते हैं तो आपकी आँखों को भी थोड़ा कम असर पड़ेगा। आपका जो आँख होता है, जो ब्लू रेज निकलता है मोबाइल से, उससे भी हमारी आँखों की रोशनी को प्रॉब्लम होती है। अगर आपको ब्लू रेज के बारे में नहीं पता है तो गूगल कर लीजिएगा, यूट्यूब पे वीडियोस देख लीजिएगा, आपको काफ़ी जानकारी देखने को मिलेगा। इसीलिए कंपनी अपने मोबाइल फ़ोन में डार्क मोड, नाइट मोड या इन्वर्ट कलर इस तरीके का फीचर हमें प्रोवाइड करती है, ताकि हमारे आँखों को आराम मिले और हम अपने फ़ोन को इस्तेमाल करें तो किसी भी तरीके का कोई परेशानी ना हो। अगर आपके फ़ोन के अंदर नाइट मोड का भी फीचर नहीं होगा तो आपके फ़ोन के अंदर एक इन्वर्ट कलर का ऑप्शन होगा। उस फीचर को अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो अगले दिन से, अगले समय से आपके फ़ोन की बैटरी की बैकअप ज़रूर बढ़ जाएगी। हाँ, प्रॉब्लम इसमें यह है इन्वर्ट कलर में कि जो भी आपके फ़ोटोज़ होंगे वो नेगेटिव बन जाएंगे, यानी कि कलर लेस बन जाएंगे, जिससे आपको पहचानने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, लेकिन आपके फ़ोन की बैटरी बैकअप ज़रूर बढ़ जाएगी। अगर आपको पसंद आती है तो इसका इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज़ ये तो टिप था, आप इसे टिप ही समझें। अगला जो फीचर मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, और ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आपके फ़ोन के अंदर जितने भी एप्लीकेशन होते हैं, कम से कम डेली आपके फ़ोन के अंदर एक हज़ार नोटिफिकेशन आते होंगे, और एक हज़ार ऐसे ऐसे नोटिफिकेशन आते होंगे जिनका कोई यूज ही नहीं है, सिर्फ आप उसे स्लाइड करके स्लाइड करके ख़त्म कर दे जाते हो। तो भाई ऐसे नोटिफिकेशन को हम अपने फ़ोन में आने ही क्यों दें? हाँ, बात तो यही है ना कि हम वैसे नोटिफिकेशन को आने ही क्यों दें जिन्हें हमें बार-बार ऐसे क्रॉस कर कर के हमें उसे ख़त्म करना पड़े। तो आप कुछ मत कीजिए, आप उन सभी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन को ही बंद कर दीजिए जिसका नोटिफिकेशन आपको बार-बार ख़त्म करना पड़ता है। तो जिस भी एप्लीकेशन का आप नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हैं उस एप्लीकेशन पे आप लॉन्ग प्रेस कीजिए। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा नोटिफिकेशन का, इस पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद नोटिफिकेशन को बंद कर दीजिए और फिर देखिएगा रिजल्ट कि आपकी बैटरी का बैकअप कैसे बढ़ता है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये आप खुद मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा। अगला जो फीचर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ वो काफ़ी कमाल का है, क्योंकि दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर हंड्रेड से भी ज़्यादा एप्लीकेशन होती है और आप उन सभी एप्लीकेशन को थोड़ी इस्तेमाल करते हो। कोई ऐसी एप्लीकेशन होती है जो आप दो मिनट इस्तेमाल करके दस दिन ऐसे ही आपके फ़ोन के अंदर पड़े रहता है। तो पड़ा जो रहता है वो बहुत बड़ा रहता है और जो बड़ा रहता है वो आपके बैटरी को ज़्यादा कंज्यूम भी करता है। तो सुनिए मेरी बात, आप उस एप्लीकेशन के जो बैटरी यूजेज है उसे आप रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, जिससे कि वो बैकग्राउंड में पड़ा है तो पड़ा ही रहे, आपकी बैटरी का इस्तेमाल ना करे। तो आप क्या कीजिए, आप जिस भी एप्लीकेशन को बैटरी यूजेज बंद करना चाहते हैं उस पर लॉन्ग प्रेस कीजिए। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैटरी का, उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रेस्ट्रिक्ट बैटरी यूजेज। इस सेटिंग को आप बंद कर दीजिए और बंद करने के बाद फिर देखिएगा कि आपकी Battery Backup कैसे बढ़ता है। और जो भी मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बता रहा हूँ ये आप सभी एप्लीकेशन के लिए इस्तेमाल कीजिएगा। जिस जिस एप्लीकेशन को लगता है कि हाँ इस एप्लीकेशन में इस चीज़ का ज़रूरत है तो आप लगा सकते हैं। अभी से पहले जो भी मैंने आपको दो ट्रिक बताया, दो टिप्स एंड ट्रिक्स बताया, उन सभी को आपको पर्टिकुलर एक एक करके इस्तेमाल करना होगा। लेकिन अगर आप समय बचाना चाहते हैं, हाँ, तो समय बचाने के लिए आपको एक नीचे एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद जब यहाँ पे ओपन करेंगे तो आपको एक प्लस का ऑप्शन दिखेगा। प्लस पे जब आप क्लिक करेंगे तो जिस जिस एप्लीकेशन को आप चाहते हैं कि उसका नोटिफिकेशन ना आए, प्लस में वो हमारे बैकग्राउंड में थोड़ा सा भी बैटरी का यूज ना करे, उन सभी को आप सेलेक्ट कर लीजिए। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद इन सभी एप्लीकेशन का अब आप नोटिफिकेशन नहीं देखेंगे, ना ही ये एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड में बैटरी का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आप सभी के लिए लाते रहता हूं, तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी महत्वपूर्ण वीडियो, इंपॉर्टेंट वीडियो आपको मिस हो जाएगी। दोस्तों स्टार्टिंग में मैं आपको बताया था एक बोनस टिप्स के बारे में, तो वो चीज़ आप जान लीजिए। दोस्तों जब भी आप अपने घर से बाहर निकलते हो तो जो आप ब्राइटनेस अपने घर के अंदर यूज करते हो, सेम ब्राइटनेस आपके घर के बाहर भी इस्तेमाल होता है। लेकिन क्या आप जानते हो कि आपके फ़ोन के अंदर, ये चीज़ तो आप जानते ही होंगे, आपके फ़ोन के अंदर एक ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन है। उस ऑप्शन को अगर आप इस्तेमाल करेंगे ना, तो जब भी आप जिस माहौल में रहेंगे, अगर आप धूप में रहेंगे तो आपका ब्राइटनेस तेज़ हो जाएगा, अगर आप छांव में रहेंगे तो आपका ब्राइटनेस कम हो जाएगा। इस फीचर से आपका ये फ़ायदा होगा कि जहाँ पर आपका जितना बैटरी खर्च होना रहेगा उतना ही खर्च होगा, और प्लस में ज़्यादा ब्राइटनेस भी अगर आपकी आंखों को मिलेगा तो नुकसान ही पहुंचाएगा। तो यहाँ पे आपका दो फ़ायदा हो जाता है और बोनस टिप्स आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद भी हुआ। तो आप अपने फ़ोन के अंदर ऑटो ब्राइटनेस का इस्तेमाल कीजिए, जिससे कि आपको ये फ़ायदा हो सके।